नमस्कार स्वागत है आपका न्यूस वर्ल दिद्या में मैं हूँ आपके साथ भारती सेई हो जाएगी और दो साल में किया गया काम भी भारत को आगे बहुत लाभ पहुचाएगा फिलाल क्या है यूए नसी में प्रवेश होने के बाद भारत की सितिस पर आजम चर्चा करेंगे बर इस तरीके से यूए नसी में अब भारत प्रवेश कर रहा है और ऐसे मैं यह बड़ देश इसमें होते हैं जिसमें अस्थाई सर्दस्य जो पंद्रदेश होते हैं उनकी अध्यक्षता करने वाला यह एहम बात है जो कि हरे एक माह के लिए जो है वो अध्यक्षता शुरू होती है और दो साल के लिए इसमें उनसी में भारत शामिल हो रहा है अस्थाई सर्दस जो अपनी बात रखने का जो एक लेवल है वो अलग तरीके से देखा जाएगा पूरे दुनिया में जो है वो भारत की जो इमेज है वो बहुत ऊपर आ जाएगी और जैसे कि ये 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 जो पूरा संगठन है ये सुरक्षा को लेकर अपनी चीजें रखता है सुरक्षा को सु जो तरीके से आतंगवाद के खिलाफ अपनी बात रख पाएगा बिल्कुल भारत की इस तरीके साब जिकर कर रहे हैं कि यहाँ पर आतंगवाद को लेकर एह मुद्वी लगातार उठाए जाते हैं और ऐसे कई देश हैं जो आतंगवाद को उसमें वहाँ पर पनपता है और भारत को काफी नुकसान पहुचाने की वो कोशिश लगातारी करते रहते हैं चाप पाकिस्तान की बात करें या चीन की बात करें लेकिन अब भी आपको ये समझाते हैं कि UNST में प्रवेश होने के बाद भारत को क्या फायदा मिलने वाला है और आखिर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद है क्या इसमें चैप्रमुक हिस्से होते हैं और ऐसे में इसका में जो काम होता है वो ये होता है कि पूरे देश में सुक और चैन अमन बना रहे जिसके चलते ये पूरी संस्ता काम करती है ऐसे में दो साल के लिए भारत को एहम जिम्मेदारी भी दे दी तो यह दो ऐसे देश हैं जो लगातार टेरिस्ट अपने यहां बेजते हैं जा पाकिस्तान की आम तोर पर बात कर लें पाकिस्तान इस बात को नहीं मानता है लेकिन यह सब जानते हैं कि पाकिस्तान की तरफ से ऐसी गतिविदिया लगातार की जाती हैं सीज फायर का भी उलंगन किया जाता है खासकर कश्मीर बुद्दे की बात करते हैं तो कश्मीर बुद्दे पर लगातार कश्मीर को लेकर हिंसक जड़ब भी देखने को मिली है अब ऐसे मैं जब यूए नसी में भारत प्रवेश कर चुका है तो मजबूती मिल पाएगी भार जोड़ तरीके से मिल पाईगे और जिस तरीके से आपने सीजफायर की भी बात की जिस तरीके से पाकिस्तान जो है वो सीजफायर का उलंगन हर वक्त करता रहता है इसे में मैं आपको बता दूँ कि पिछले सालियन की एक दिन पहले अगर हम बाहत करें तो पूरे 2020 में 51202 वो पाकिस्तान जो की अब तक का सबसे ज्यादा रिकॉर्ड किया गया आंकड़ा है एक्यावन सो बार जो है वो पाकिस्तान में सीस्वाय का उलंगन किया है बहुत ही निंदनी है और यही सब चीजें देखते हुए UNSC में हिंदुस्तान की जो वेल्यू है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है क्योंकि हिंदुस्तान हमेशा से टेरिज्म और पूरे टेरिस्ट हर किसी का विरोध करता हुआ है और चाइना की अगरम बात जिस तरीके से कर रहे थे प्रद्यूम तो चाइना जो है वो एक ऐसा देश है जो की पाकिस्तान का सपोर्ट करता है पाकिस्तान जब उनसे हत्यार खरीदता है तो चाइना पूरी तरीके से उनका सपोर्ट करता है पहले जब चाइना हिंद और चाइना जो है अभी मिजा बाष्याज बाता है बाष्या से अपने हत्यार लेता था और अपको बता देंगीं तेंगी उसके बार से हिंदोस्तान तो बहुत सारी grudges हैं, बहुत सारी परेशानिया हैं, बहुत सारी शिक्वे हैं, मुझे लगता है चाइना को हिंदुस्तान से, जिसके चलते हिंदुस्तान का पहले भी विरोध किया था UNSC में चाइना ने और आज भी विरोध करने की कोशिश जरू करेगा, लेकिन विरोध क जाये थे उससे पचास उससे और पचास ज़ादा जो है वो वोट हिंदुस्तान को मिले हैं UNSC में शामिल हो जाएगा और करीब दो साल के लिए हिंदुस्तान वहां का सदसे रहेगा जिसकी जो जिसकी जो वेल्यू है वो अपने आप पे बहुत जादा है और जिसके जो फाइ नए साल का आगाज है, ऐसे में ये बहुत बड़ा तोफा भारत के लिए माना जा रहा है, लगातर पदाहन मंतरी मोधी भी इसका जिकर कर रहे हैं, और ये बात कही जा रही है, कि जिस तरीके से आतंगवादी गतिविदी लगातर भारत में होती हैं, उस पर रोक लगाना सब से बड़ा मुद्धा यहां पर रहेगा, क्योंकि जब आप UNST में शामिल हो जाते हैं, तो आपके पास ऐसी पावर रहती हैं, जहापर आप विशेश तोर पर ऐसी गतिविदी ओ पर अच्छे से रोक लगा सकते हैं, आपको किसी भी परिमिशन लेने की जिरुवत नहीं बहुत अच्छा इसका रिजर्ट निकल के सामने आता है, गतिविदी लगातार जो आतंगवादी गतिविदी होती, इन पर रोक लग जाएगी, तो अपनी क्योंकि सुरक्षा सुनिश्चित करना बहुत जरूरी हो जाता है, जिसके चलते लगातार सरकार भी काम कर रही है, UNSC में अगर आप शामिल हो जाते हैं, तो ऐसी गति विदियो पर बिल्कुर रोक लग सकती है, भारती जिस तरीके से अब UNSC में हम शामिल हो गए हैं, दो साल का हमारे पास बहुत लबब वक्त है, तो ये कहा जा सकता है कि इन दो साल में बहुत परिवर्तन आएगा? सप्नाते जो है, वो देश बागी दुनिया की असा निश्ट करने में काम्याब होगा, तो ये बहुत एहम हो जाता है कि हिंडूस्तान है कि इस तरीक बहुत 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 अइहम हो जाएगारा आप जस सबरेख़ा है क्या यो2 अए भारत सदर से बनने वाला है, ऐससे में भारत एक माह के लिए जो है वो अध्यक्षता भी करेगा क्योंकि इसमें देखा गया है कि 15 देशों की पूरी एक लिस्ट होती है टीम होती है इस पूरी टीम में 15 में से एक देश जो है कि आपको नाम बता देते हैं, नौर्वे, मेक्सको, आइरलेंड और केनिया, ये चार देश हैं जो अब भारत के साथ साथ UNSC में आप शामिल होगे, इनको भी वही पावर मिलने वाली है, ऐसे में अपनी सुरक्षा सुनिशित करना सबसे जरूरी है, और UNSC का विशेश तोर प बात करते हैं, तो चाइना को ये चीज बिल्कुल नहीं वो पचा पाएगा कि UNSC में भारत शामिल हो गया भारती, इस तरीके से चाइना कभी देखा गया है, कि कभी कुछ कहता है, उसके बाद वार प्लट वार वो करता ही रहता है, एक बात पर वो नहीं रहता है, ऐसे में अब UNSC में लगातार कोशिशे की जा रही थी, भारत आठ भी वार इसमें शामिल हुआ है, तो ये कहा जा सकता है कि चाइना कहीना कई इस बात की जलन जरूर रखेगा? बिल्कुल चाइना तो जलन रखेगा ही, साथ में पाकिस्तान, क्योंकि वो हमेशा खफा रहता है, तो ऐसे में चाइना तो जरूर परिशानी उनको होगी ही, साथ ही पाकिस्तान को भी परिशानी होगी और चाइना इसलिए जादा परिशानी होगी, क्योंकि चाइना ने प मिलने को मिली थी तो ऐसे में ये जरूरी हो जाता है कि इस बार भी चाइना जो है वो जरूर अगेंज्ट खड़े जरूर है लेकिन अब कोई फाइदा नहीं है खड़े होने से क्योंकि अब दो साल के लिए हिंदुस्तान जो है वो अध्यक्षता माफ कीजिए इस पूरी लि की बात हो, फंडिंग की बात हो, पैसे की बात हो और ये बात किसी से नहीं चुपी है कि पाकिस्तान से आतमवादी आते हैं हिंदुस्तान में ऐसी गतिविदी करने की पूरी कोशिश करते हैं लेकिन हमारी सेना उनको रोकने का पूरा प्रयास भी करती है और उनको मार भी लेकिन अब दो साल के लिए ऐसी गतिविदी पर बिल्कुल रोक लगने वाली है क्योंकि दो साल तक तो इनकी हिम्मत नहीं पड़ेगी कि चाइना से या फिर पाकिस्तान से ऐसी भी फंडिंग की जा सके या आतंगवादी यहां पर बेजे जा सके तो कहिना कई फरक तो बहु भी माना जा रहा है UNST में अकर शामिल आप हो जाते हैं तो कहिना कि बहुत बड़ी एक successful achievement आपके लिए हो जाता है ऐसे मैं ये देखने वाले बात जरूर हो जाएगी कि इन दो साल में UNST में शामिल होने के बाद भारती किस तरीके से भारत काम करता है बिल्कुल क्या काम करत है ये देखने वाली बात होगी जो 27 अदस से है यानि कि अगर हम US की बात करें UK की बात करें France की बात करें Russia की बात करें तो ये चारों जो 27 अदस से हैं रखेगा यह अपने आपने भारत की इमज है को सामने रखेगा तो बहुत आहम हो जाएगा जिस तरीके से व अपनी बात रखेगा। बात तो यहाँ पर रखी जाएगी लेकिन जो विशेष मुद्दे रहेंगे वो कशमीर उठाया जाएगा आतंगबाद उठाय जाएगा आतंवादी की फंडिंग कौन करता है ऐसे मुद्दों पर विशेश ध्यान भी दिया जाएगा क्योंकि सुरक्षा सुनिशित करने में सबसे बड़ा जो रोल प्ले करेंगी वो UNST की पावर करने वाली है जो हिंदुस्तान को मिलने वाले जिस तरीके साथ बता रही है कि एक महीना अदिश्टा भी भारत करने वाला है पंदर और देश इसमें शामिल होने वाले हैं शामिल है इसमें ऐसे मैं चाइना और पाकिस्तान की नजर भी बनी हुई है लेकिन जिस तरीके से आपने बता है कि 51 सो बार सीजफायर का उलंगन हुआ है तो अपने आप में बहुत बड़ी बाते हो जाती है लेकिन अब दो साल के लिए इन चीजों पर जरूर लगाम लग जाएगी मिलकुल पाकिस्तान हमेशा से नकारता हुआ है कि हमारे आपर टेर्रिस्ट नहीं है, टेर्रिजम नहीं है जब कि वहीं पर ही पूरा आतंगवाद है वो पनपता है और जिस तरीके से बताया भी कि 500 बार सीजफाय का उलंगन हुआ है और इससे पहले पुलवामा अटैक जब हुआ तमाम तेरी हुआ, तो तमाम जो अटैक हुए है उससे साफ तोर पर ये जाहिर होता है कि कि इस तरीके से हिंदुस्तान के खिलाफ जो है वो एक शड़े अंतर रश्टा रहता है पाकिस्तान और उससे पहले बीचा गर मुंबाय अटैक की बात है तमाम तरीके के अटैक जो हुआ हिंदुस्तान ने जेले है नत जेले है और फिर साथ में मूत और जवाब भी दिया है पाकिस्तान को चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक रही हो या तमाम चीजें नहीं हो लेकिन पाकिस्तान को ये समझने की बहुत जादा जरूरत है कि केवल चाइना का साथ लेकर वो हिंदुस्तान के खिलाफ नहीं खड़े हो सकते और हिंदुस्तान कितने अच्छे लेवल से तरक्की कर रहा है ये साफ तोर पर दिख जाता है जैसे वो UNSC में इस बार शामिल होने वाला है तो हिंदुसान के लिए ये एहम मौका है एहम दिन है और आज का दिन वैसे भी बहुत एहम है बिल्कुल एहम दिन पर एहम तोफ़ा मिलाया भारत को कहने का ये कहा जा सकता है कि ये बहुत बड़ी उपलब्दी है जिस तरीके साब जिकर कर रहे हैं लेकिन ऐसे मैं अब जिस तरीके साब ने जिकर भी किया कि लगातार हमले होते थे भारत पर वो हमला उपर जरूर रोग लगने वाली है क्योंकि UNSC में शामिल होने के बाद हर देश जो इसमें शामिल है जिकर लिए विशेश पावर मिलती है तो ऐसे मैं कहीं ना कि चाइना और पाकिस्तान आपकी जो नापाक हरकते हैं उस पर रोक लगने वाली यह तो साथ वर पर कहा जा सकता है बिल्कुल कहा जा सकता है और जिस तरीके से डोकलाम की बात भी जब हम करते हैं जो चाइना का जो एक लंबे समय से सीमा विवाद हमारे साथ चल रहा है काफी लंबा वक्त जो है वो 6-8 महीने का वक्त गुजर चुका है तो ऐसे में उनके उपर भी प्रेशर जरूर बनेगा और अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान तो हमेशा नकारता हुआ है अपने आतंगवाद को लेकर भी नकारता हुआ है तो दोनों देशों और हलाकी प्रद्यूम एक चीज़ और हम देख सकते हैं इसमें की जो पाकिस्तान है हम कह सकते हैं कि शायद वो अपनी हरकतों पर लगाम लगा है लेकिन पाकिस्तान और चाइना दोनों भाई-बाई है और दोनों की ही जो दोनों ही जिस तरीके से सोचते हैं अपने काम करते हैं मुझे नहीं लगता कि वो लोग इतनी आसानी से मानने वाले हैं क्योंकि बेशक हिंदुस्तान जो है वो यूए उनसी में शामिल हो जाएगा एक डर एक दबाव जरूर रहेगा लेकिन क्योंकि प यूए नसी में शामिल हो जाते हैं तो कही ना कही उनको मानना तो पड़ जाएगा क्योंकि भारत मुझे तोड़ जवाब पहले भी देता हुआ आया है लेकिन अब शामिल होने के बाग तो ऐसा मुझे जवाब दिया जाएगा कि पाकिस्तान शायद उसको जहल भी न पाए फिलाल जिस तरीके से आप तक पुरी जानकारी पहुचा रहेते हैं ऐसे में नए साल का आगाज है और ऐसे में बहुत बड़ा तोफा ये भारत को मिल चुका है फिलाल के लिए इस खास पेशकोश में इतना ही जुड़े रही है न्यूस वर्ल इंडिया के साथ धन्यवाद